हाय दोस्तों, स्वागत है आपके चैनल Rajasthan quiz में। दोस्तों आज हम सेट चौदह की बात करेंगे कि इस सेट में टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चन है। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे थर्टी फाइव में से आपका कितना करेक्ट हुआ। चलिए दोस्तों आज का सेट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछ रहा है कि मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है। दोस्तों जैसे आपको पता होगा कि उनतीस नवंबर को Rajasthan में जेईई की परीक्षा हुई थी, ठीक। अगर हम बात करें Rajasthan gk की तो उसमें हमारे सेट से यानी कि हमारे प्रैक्टिस से जो हम लोग कर रहे हैं आज चौदहवां नंबर कर रहे हैं, नियर अबाउट इसमें से दस बारह क्वेश्चन अभी तक जो हम लगा चुके हैं उसमें से आए थे। कल मैं आपको बताया भी था कि पेपर का लेवल क्या था। अगर बात करें मॉर्निंग वाले शिफ्ट की तो मॉर्निंग वाले शिफ्ट में जो पेपर का लेवल था, ठीक, वो थोड़ा हार्ड था, Rajasthan gk की बात कर रहे हैं। और इवनिंग वाले शिफ्ट में क्या हुआ, डिप्लोमाधारी वाले थे तो वहाँ पे जो जीके पूछा गया था Rajasthan gk वो थोड़ा इजी था। चलिए दोस्तों इसका जवाब बताइए, मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? अलवर में। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों आप लोग क्वेश्चन को याद रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन उसी को हम लोग सॉल्व करते हैं जो Rajasthan कंपटीशन के अलग अलग पेपर में पूछे गए हैं। सेकेंड क्वेश्चन है कि पूछ रहा है कि अली बच्ची ख्यात Rajasthan के कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? अली बच्ची ख्यात Rajasthan के कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? तो कौन से क्षेत्र में? अलवर क्षेत्र में। Option number C. Next question पे पूछ रहा है कि देश हितैषी सभा की स्थापना किस सन में की गई? ये जो मेरा देश हितैषी है, ठीक, इसकी स्थापना पूछ रहा है कि कब की गई थी। वो की गई थी दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर में। दो जुलाई अठारह सौ सतहत्तर में। Option number D. Next पूछा जा रहा है आपसे कि जोधपुर के मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों निर्माण से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं कि इसका निर्माण किसने करवाया, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जोधपुर के मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? किसने करवाया? जोधपुर के मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? वो मैंने करवाए थे कौन? राजा जोधा ने। दोस्तों ऐसे याद रखेंगे, ठीक।
मेरा जो जोधपुर है, ठीक, इसकी स्थापना जोधा ने करवाए थे। किसने करवाए थे? जोधा ने, ठीक। तो यहाँ से याद रखेंगे मेहरानगढ़ की भी दुर्ग की स्थापना भी जोधा ने करवाए थे, राव जोधा ने। Option number next. Next question पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से Rajasthan का कौन सा जिला कानून मेला से संबंधित? दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पर पेपर में पूछा गया है कानून मेला कहाँ पे लगता है। ये मेरा लगता है बाड़मेर में। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है कि संत दरियावजी राम स्नेही संप्रदाय की स्थापना, ठीक, किसने की थी? संत दरियावजी राम स्नेही संप्रदाय की किस शाखा के प्रवर्तक थे? ये जो पूछ रहा है, तो आपके किस शाखा के प्रवर्तक थे? वो मेरे थे red. Option number C. Next question पे आते हैं। पूछ रहा है यहाँ पे कि जीवन कुटीर के गीत निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखे गया है? ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलग अलग पेपरों में पूछे गए हैं कि जीवन कुटीर जो गीत है मेरा, ठीक, इसके रचयिता कौन है? कौन है इसके रचयिता? हीरा लाल शास्त्री, जो हमारे पहले मुख्यमंत्री हैं वहाँ के। नेक्स्ट पूछ रहा है आपसे किस त्यौहार पर घूमर नृत्य का आयोजन होता है? आपको पता होगा ये जो मेरा घूमर नृत्य है Rajasthan का लोक नृत्य है, ठीक, तो बताना है किस आयोजन पे ये किया जाता है। मेरा किया जाता है गणगौर के। ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं ये previous year में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं, उसी को हम उठा के कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट पूछ रहा है कि मेवाती बोली से संबंधित जिला कौन सा है? आपको तो ये पता होगा मेवाती बोली कहाँ पे बोली जाती है, Rajasthan का कौन सा जिला है जहाँ पे बोली जाती है, वो मेरा अलवर है। ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आते हैं, पूछ रहा है कि कौन से पॉलिटिकल एजेंट थे जो जोधपुर में अठारह सौ सत्तानवे की क्रांति में मारे गए थे? कौन से मेरे नेता थे, ठीक ना, जो जोधपुर में अठारह सौ क्रांति अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुई तो मारे गए थे, वो मेरे थे कौन? Mac Motion. Option number A. Next question पे आते हैं। पूछ रहा है, ये भी दोस्तों बहुत बार पूछा गया है Rajasthan के अलग अलग पेपरों में कि पोपा बाई पोल नामक पुस्तक की स्थापना किसने की है? पोपा बाई पोल स्थापना किसने की है? जय नारायण व्यास ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसका। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है कि मालती माधव के चित्र हैं, मालती माधव के चित्र हैं, किस शैली पूछ रहे हैं, मालती माधव जो है मेरा ये किस शैली में है? तो आपको बताना है किस शैली में मेरा मालती माधव, ये मेरा मेवाड़ से, याद रखेंगे मालती का म, मेवाड़ का म। नेक्स्ट पूछ रहा है इसमें कि बैराठ प्राचीन काल में राजधानी थी। जो मेरा बैराठ है, ठीक, ये किसकी राजधानी थी प्राचीन काल में? दोस्तों ये प्राचीन काल में किसकी राजधानी थी मेरा बैराठ? बहुत प्राचीन जगह है ये बैराठ, किसकी राजधानी थी? वो मेरा मत्स्य की। Option number A. Next question पे आते हैं। पूछ रहा है कि गाल्व ऋषि का आश्रम कहाँ पे स्थित है? गाल्व ऋषि का आश्रम कहाँ पे स्थित है? ये मेरा स्थित है जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछ रहा है आपसे कि भीनमाल का प्राचीन नाम क्या है? दोस्तों ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है कि भीनमाल, भीनमाल, ठीक, इसका प्राचीन नाम क्या है? दोस्तों प्राचीन नाम हर जगह का प्राचीन नाम पढ़ के जाएंगे, कल के पेपर में पूछा था। भीनमाल का प्राचीन नाम क्या है? वो मेरा है श्रीमाल, याद रखेंगे। नेक्स्ट पूछ रहा है आपसे कि नाथ द्वारा चित्रकला शैली में चित्रण मिलता है, किसका चित्रण मिलता है? किसमें? नाथ द्वारा में। किसका मिलता है? वो मिलता है राधा रा, राधा कृष्णा का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। याद रखेंगे नाथ द्वारा चित्रण में कृष्ण भगवान के मिलते हैं वहाँ पे। पूछ रहा है यहाँ पे अचलगढ़ का दुर्ग किसने बनवाया? देखिए दोस्तों निर्माण से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं, तो, तो बताइए अचलगढ़ का दुर्ग किसने बनवाया? किसने बनवाया? महाराणा कुंभा ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है यहाँ पे कि नाथों का मंदिर स्थित है, ये नाथों का मंदिर कहाँ पे स्थित है, किस जगह स्थित है? Rajasthan का कौन सा जिला है जहाँ पे नाथों का मंदिर स्थित है? याद रखेंगे दोस्तों वो है मेरा महामंदिर, याद रखेंगे। नाथ मतलब क्या, अब महा मतलब तो जानते होंगे। नेक्स्ट पूछ रहा है कि नाडौल में किस राजपूत वंश का शासक था? <coughs> सॉरी, नाडौल में किस राजपूत वंश का शासक था? नाडौल में किस राजपूत वंश का शासक था? तो मेरे वो चौहान वंश के, ठीक है, याद रखेंगे, चौहान राजपूत के वहाँ पे वंश थे, ठीक, नाडौल में। नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि चित्तौड़ का प्राचीन नाम क्या है? देखिए दोस्तों ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ के प्राचीन नाम क्या है?
चित्तौड़गढ़ का प्राचीन नाम मेरा है चित्रकूट, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। पूछ रहा बीकानेर का प्राचीन नाम क्या है? देखिए दोस्तों, प्राचीन से और निर्माण से ये दोनों पढ़ के जाएंगे टॉपिक, बहुत ज़्यादा इस पे क्वेश्चन बनते हैं। बीकानेर का प्राचीन नाम क्या है? बीकानेर का प्राचीन नाम क्या है? वो मेरा है Jangal. Option number A correct है, जांगल है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है यहाँ पे Rajasthan में झुरावा गीत है, ये झुरावा है, ठीक। पूछा है झुरावा गीत किस अवसर पे गाई जाती है? ये विरह गीत है, ठीक। जब पुरुष स्त्री को छोड़ देता है तब ये गाई जाती है विरह गीत, ठीक है। नेक्स्ट आप क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछ रहा है इसमें कि गला लायक वीर काव्य की स्थापना किसने की? गला लैंग ये लैंग है, ठीक। गला लैंग वीर काव्य की स्थापना किसने की? ये मेरे किए अमरनाथ जोगी ने। ऑप्शन नंबर बी कर सॉरी डी करेक्ट है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, वीडियो को लाइक भी कर लेंगे। बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि जयपुर में ब्लू पोट्री, ठीक, जो ब्लू पोट्री निर्माण की शुरुआत किसने करवाया था, किस शासक को जाता है ये ब्लू पोट्री निर्माण की शुरुआत किस किसी है, बताना है आपको। ये भी आया हुआ क्वेश्चन है कि ब्लू पोट्री का निर्माण शुरुआत का श्रेय किसे जाता है? वो जाता है मेरा किसे, महाराजा राम सिंह को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछ रहा है कि नरसी की ख्यात में गुहिलों को कितनी शाखाओं का उल्लेख किया गया है? तो मेरे नरसी की ख्यात है, ठीक है, उन्हें पूछ रहा है कि गुहिलों को कितनी शाखाओं में बांटा गया है, उल्लेख किया गया है। तो नरसी का ख्यात जो उसमें गुहिलों को 24 शाखाओं में बांटा गया है। ऑप्शन नंबर ए 24। नेक्स्ट आते हैं, पूछ रहा है आदिवासियों की देवी हैं, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक, याद रखेंगे कि आदिवासियों की देवी हैं। वो मेरी कौन सी देवी है आदिवासियों की? वो मेरी है कंटेश्वरी माता, याद रखेंगे option number C. Next question पे आते हैं। पूछ रहे हैं आपसे कि Rajasthan का उत्तर तोतांदी कहलाता है।
Rajasthan का वह कौन सा, ठीक है, जगह है जिसे हम तोतांदी कहते हैं? उत्तर तोतांदी, वो मेरा कौन सा जगह है? वो मेरा गलता, याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। गलता जो है, गलता को हम उत्तर का तोतांदी कहते हैं। नेक्स्ट पूछ रहा है कि देवताओं की साल स्थित है, देवताओं की साल, ठीक, स्थित है कहाँ पे? दोस्तों इसको बताना है आपको कि देवताओं की छाल जो है कहाँ पे स्थित है, वो मेरे स्थित है कहाँ पे? मंडोर में, याद रखेंगे इसको, मंडोर में मेरा जो है देवताओं की साल इच्छित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है कि मुगल सम्राट जहांगीर ने दल दमन की उपाधि किसे प्रदान की? दोस्तों ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, पूछा जाता है दल दल दमन, ठीक है, किसे कहा जाता है? वो मेरे हैं जो जहांगीर हैं, ठीक, जहांगीर ने जो उपाधि दी थी किसे दी थी? जय सिंह को, ठीक, जय सिंह को, सॉरी गज सिंह, सॉरी सॉरी माफ़ कर दिएगा दोस्तों, गज सिंह है। गज सिंह को ही दल दमन के नाम उपाधि दी थी कौन? जहांगीर ने दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है कालीबंगा क्षेत्र में कितनी अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुए हैं? जो मेरे कालीबंगा क्षेत्र है उसमें पूछ रहा है अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुए हैं कितनी? पाँच, सात, आठ, नौ। वो मेरी अग्नि अग्निवेदिकाएं जो हैं, ठीक, कालीबंगा को प्राप्त हैं सात। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट पे आते हैं। पूछ रहा है इसमें कि अडसट्टा क्या है? दोस्तों ये भी बहुत बार पूछा गया है अडसट्टा, ये मेरे एक मापन है, ठीक है, ये रिकॉर्ड रखता है ये अडसट्टा। कौन सा रिकॉर्ड रखता है? ये रखता है भूमि का, यानी कि जयपुर, जयपुर राज्य का भूमि संबंधी रिकॉर्ड रखता है ये अडसट्टा, याद रखेंगे इसको, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है यहाँ पे राजस्थानी संस्कृति में खपटा क्या है? खपटा क्या है पूछ रहा है। दोस्तों आप चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। छः दिसंबर को आने वाले वही क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं जो ज़्यादातर पेपरों में पूछे गए हैं। चलिए बताइए दोस्तों खपटा क्या है? वो मेरी है एक पहनावा है, ठीक है, जो शहरिया पुरुषों द्वारा पुरुषों का सपा है ये, ठीक, याद रखेंगे, वो शहरिया पुरुषों की सपा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है Rajasthan में घुडला त्योहार मनाया जाता है। आपको बताना है घुडला त्योहार मनाया जाता है कब?
दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बताइए Rajasthan में जो घुड़ला त्यौहार है मनाया जाता है कब? वो मनाया जाता है चैत्र शुक्ल के तृतीय। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। दोस्तों आपका अपना सेशन इसी पे समाप्त करते हैं, ठीक। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए आपका टोटल पैंतीस में से कितना करेक्ट हुआ। चलिए दोस्तों अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम या दिक्कत हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों आज का सेशन समाप्त करते हैं इसी पे। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।